Hello friends, मेरे चैनल में आपका स्रॉगत है इस चैनल में कुछ इंटेस्टिंग बाते बाता हूँ जो आपके आसपास है और आपने सूचा नहीं So, have you thought of science? Friends, regular track में और जो metro के track होते हैं दोनों के बीच में एक difference आपने डोटिस क्या होगा Regular track के नीचे स्टोन्स होते हैं जिसको blast कहते हैं पर metro track के नीचे ऐसा कुछ नहीं होता So, have you thought why? Regular track के नीचे स्टोन्स क्यों होते हैं उसके बारे मैं एक वीडियो बनाया था जिसका link डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है अभी हम बात करेंगे blastless tracks के बारे में जो regular tracks होते हैं जिनके नीचे स्टोन्स होते हैं या blast होते हैं उनका disadvantage होता है कि उसका maintenance cycle काफी high और tiny consuming होता है और उसका maintenance काम करने के लिए हमें ट्रैक को या तो partially रोपना पड़ता है या completely रोपना पड़ता है जिससे train delay हो सकती है और cleaning भी tracks का काफी difficult हो जाता है क्योंकि Metro tunnels में और bridges के थ्रू हो जाती है तो ऐसा maintenance है कि हम नहीं follow कर सकते हैं इसलिए वो blastless tracks यूज़ करते हैं ये concrete के slab के उपर concrete के slipper लगा होता है जिसके उपर tracks पिछे रहते हैं ये एक permanent strong maintenance free और long-lasting track लेता है concrete के use करने से इसका erosion बहुत कम होता है या ना के बराबर ही होता है और इसका cleaning में काफी easy है आईए इसके vibration damping के बारे में देखते हैं और ये एक formation हम स्टडी करते हैं ऐसे इसके कई formation है vibration damp करने के लिए ये rubber के dampers यूज़ करते हैं पहला तो slab के नीचे देते हैं दूसरा slab और slipper की बीच में भी एक damper यूज़ करते हैं लाकि वहां भी vibration arrest हो तीसरा tracks और slipper की बीच में भी एक vibration absorb करने के लिए एक damper लगाते हैं और जो bolting होता है या फास्टी होते है वहां पर या तो spring यूज़ करते है या या वहां भी कोई elastic material यूज़ करते हैं इसका this advantage यह है कि यह काफी expensive होता है और कोई में geometry change या repair काफी expensive होगा इसलिए इसको normal tracks पर use नहीं करते हैं उमीद करता हूँ कि आपको हमार वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा तो इसको like और share कीजिए अगर आपके मन में कोई question है या फिर इस वीडियो से कोई question है तो comment box में post कीजिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे facebook page को like केजिए जिसका link दिया हुआ है या फिर इस चैनल को subscribe केजिए Thank you